Hello guys, myself Dr. Hemant and I make video on oral and general health. Today's topic is safe drug during pregnancy in dental practices. So guys, हम पहले प्रेगनेंसी को समझते हैं। प्रेगनेंसी की नॉर्मल ड्यूरेशन नाइन मंथ की होती है। अगर हम इसे सेग्रीगेट करेंगे तो तीन तीन महीने के तीन सेमेस्टर बनते हैं। पहले तीन महीने की first semester, second three month की second semester and third month की थर्ड सेमेस्टर। ये जो फर्स्ट सेमेस्टर और थर्ड सेमेस्टर होते हैं, मतलब पहले तीन मंथ और लास्ट के तीन मंथ होते हैं, ये प्रेगनेंसी में बहुत क्रूशियल होते हैं, क्योंकि जो ऑर्गेनोजेनेसिस की जो प्रोसीजर होती है, जो ऑर्गन फॉर्मेशन होते हैं, वो पूरे इसी ड्यूरेशन में होते हैं। तो during this first semester and third semester avoid to carry any dental practices. So guys, this second semester is safe for carrying dental procedure. During this, अगर आपके पास कोई पेशेंट आता है जो कि फर्स्ट सेमेस्टर आ रहा है और उसकी कंप्लेन है कि बहुत सारे पेन हो रहा है, आपने देखा वहाँ पर जिंजाइटिस है, पेरियोडोंटाइटिस है या कोई सेलुलाइटिस है या पस फॉर्मेशन है या एब्सिस हुआ है वहाँ पर पेरियापिकल, जो भी कंडीशन है आपने देखा तो वहाँ पर स्वेलिंग भी है, तो आप उस टाइम में क्या कर सकते हैं। तो सी गाइज, जितना हो सके उतना फर्स्ट सेमेस्टर में ट्रीटमेंट करने की अवॉइड कीजिए, क्योंकि मेजर जो चेंजेस होते हैं ऑर्गेनोजेनेसिस के वो फर्स्ट सेमेस्टर में होते रहते हैं। तो उस टाइम में अगर आप कोई ड्रग करेंगे, ऐसा दोगे जो ड्रग प्लेसेंटल बैरियर को क्रॉस करेगा तो फीटस में एनोमलीज क्रिएट हो सकती है। तो see guys, during this time first drug of choice is amoxicillin 500, जो कि एंटीबायोटिक है, है ना। वहाँ पर अगर स्वेलिंग हो तो आप एमोक्सिलिन 500 दे सकते हैं, जिससे वो स्वेलिंग सबसाइड होगी। And secondly you have to give pain killer. Pain subside करना होगा ना, तो इसके लिए आपको पेन किलर की जरूरत पड़ेगी। पेन किलर कौन से दे सकते हैं? पेन किलर आप प्लेन पैरासीटामोल 500 या प्लेन पैरासीटामोल 600 दे सकते हैं। इसके अलावा आप कोई भी पेन किलर मत दीजिए। सी गाइज, प्रेगनेंसी में आइबुप्रोफेन तो स्ट्रिक्टली प्रोहिबिटेड होता है, क्योंकि आइबुजेसिक प्लस या कोई आइबुप्रोफेन जो होता है वो उसमें हायर टेंडेंसी होती है जो कि प्लेसेंटल बैरियर को क्रॉस करके फीटस के ब्लड में एंटर करता है, फीटस के बॉडी में एंटर करता है और उसके ऑर्गेनोजेनेसिस में कॉम्प्लिकेशन क्रिएट कर सकता है। इसलिए आप वहाँ पर आइबुप्रोफेन वहाँ पर स्ट्रिक्टली आप अवॉइड करोगे। Secondly, in case of antibiotic, अब वहाँ पर अगर पस फॉर्मेशन भी होगा तो वहाँ पर आप एमोक्सिलिन के अलावा कोई भी ड्रग मत दीजिए। सी, वहाँ पर पस होने के बाद जनरली प्रैक्टिस में मेट्रोनिडाजोल देते हैं या वो ओफ्लॉक्सासिन देते हैं। अगर वहाँ पर पेरियोडोंटाइटिस हो तो see the drug of choice is tetracycline, है ना। टेट्रासाइक्लिन जो ड्रग होती है वो पेरियोडोंटाइटिस में बहुत ज़्यादा दी जाती है, क्योंकि वहाँ का उसका सिक्रेशन जो होता है वो सिक्रेशन जिंजाइवल फ्लूइड में होता है, उसकी वजह से वहाँ पर एंटी माइक्रोबियल एक्टिविटी कम होती है।
इसके लिए ड्रग ऑफ चॉइस टेट्रासाइक्लिन होता है। लेकिन क्या होता है, टेट्रासाइक्लिन जो होता है वो मदर के मिल्क में और प्लेसेंटल बैरियर वो इजीली क्रॉस कर लेता है, उसके वजह से फिटस के फॉर्मेशन में प्रॉब्लम आ जाती है। सेकेंडली, जो मेट्रोनिडाजोल हम देते हैं या ओफ्लॉक्सासिन के साथ ऑर्निडाजोल, ऑर्निडाजोल एंड मेट्रोनिडाजोल, ये ब्रदर ही होते हैं एक दूसरे के, है ना, तो एक ही क्लास के ड्रग होते, तो इनमें भी हायर टेंडेंसी होती है प्लेसेंटल बैरियर को क्रॉस करने की। तो आप एमॉक्सिसिलिन के अलावा कोई भी और ड्रग बिल्कुल मत दीजिए। थर्डली, जब पेशेंट प्रेग्नेंट होता है तो जनरली उसे उसके गायनेकोलॉजिस्ट एंटी एसिड ड्रग देते ही है, पेंटाप्रोजोल या रेबेप्रोजोल देते रहते, तो फर्स्टली आप चेक कर लेना है कि उस पेशेंट को दिए हुए हैं क्या नहीं एंटी एसिड ड्रग। अगर नहीं दिए हो तो आप दे सकते हैं क्योंकि उसमें एसिडिटी थोड़े होने के चांसेस होते हैं। So see, safe drug in dentistry कुछ भी हो तो सिर्फ आप क्या दोगे, amoxicillin 500। Secondly, no any NSAID. NSAID pain killer के लिए बिल्कुल आप कोई ना दोगे। एनएसआईडी कौन से होते हैं जो कि हम जनरल रूटीन प्रैक्टिस में कैरी करते हैं, एसिक्लोफिनैक, डाइक्लोफिनैक, ये एनएसआईडी बिल्कुल आप नहीं देने वाले प्रेग्नेंट पेशेंट में, क्योंकि अगेन मैंने बता दिया कि उसमें एनोमलीज क्रिएट करने के चांसेस होते हैं। तो ये कुछ बातें थी। थर्डली, मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग, जब मेरे पास पेशेंट प्रेगनेंसी के आते हैं तो मैं फर्स्ट सेमेस्टर में उसके जनरली कोई प्रैक्टिस कैरी नहीं करता, कुछ भी हो, रूट कैनाल हो या एक्सट्रैक्शन हो। लेकिन हाँ, second semester is the safe zone. Second semester में आप डेंटल प्रैक्टिसेस बिल्कुल कैरी कर सकते हैं, रूट कैनाल हो या एक्सट्रैक्शन हो। बट सी, रूट कैनाल में आप अवॉइड कीजिए कि उस पेशेंट का रेडिएशन एक्सपोजर हो, है ना, उसका रेडिएशन एक्सपोजर को पेशेंट को बचाना है। ऐसा कहते हैं कि छोटा सा आरवीजी में बहुत कम एक्सपोजर होता है, so you can carry with RVG. But मैं अपने पेशेंट में तो जब रूट कैनाल ट्रीटमेंट हो तो अपेक्स लोकेटर ही सिर्फ यूज़ करता हूँ। सी, जैसे, जैसे इंटरडेंटल प्रेशर बढ़ जाता है, हम आरसी ओपनिंग करते तो उसका ऑलमोस्ट 90% पेन सबसाइड हो जाता है। फिर अननेसेसरी क्यों आरवीजी ले या अननेसेसरी क्यों पेशेंट को रेडिएशन से एक्सपोज करे, है ना। सो ये कुछ बातें थी तो आपको पता होनी चाहिए during dealing with the pregnant lady. So guys, that's it for today's. अगर वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए, आपके कुछ कमेंट है तो कमेंट सेक्शन में बिल्कुल पूछ सकते हैं। जाते जाते वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकॉन भी दबा दीजिए ताकि मेरी आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। Thank you.